SSB constable technical tradesman जिसमें हेड कांस्टेबल भी है, देखिए उसका रिजल्ट अपडेट हो गया है, आपका लिस्ट अपडेट हो चुका है और लिस्ट के साथ ही आपकी मेरिट भी यहाँ पर कंफर्म हो गई है। विशेष रूप से उन कैंडिडेट्स की जो यूआर हैं या रिजर्वेशन का बेनिफिट नहीं लिया, यूआर में काउंट हो रहे हैं, ऐसे जो जो भी है कि हम किस तरीके से यहाँ देख सकते हैं कि हम मेडिकल फिट हो गए तो उसके साथ ही हमारी वर्दी पक्की हो जाएगी। देखिए लिस्ट हमारे सामने है कि ये लिस्ट टोटल जो है इसमें कैंडिडेट कितना है उस पर हम नहीं जाएंगे। यहाँ पे यहाँ हम देखते हैं कि DV, DME, RME, document verification, उसके बाद में डिटेल मेडिकल एग्जामिनेशन, अब head constable electrician, total post कितनी है उसके अकॉर्डिंग आप देख लीजिए। अब हेड कांस्टेबल इलेक्ट्रीशियन सीताराम स्वामी जो है वो एक नंबर पे हैं, ये ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। हेड कांस्टेबल के लिए कितना है? हेड कांस्टेबल के लिए 25 साल है और उसके बाद 3 साल की छूट है उसमें। तो सीताराम की वर्दी पक्की है, ये मेडिकल फिट हो गए। तो ये जो आप लोगों की लिस्ट है ये मेरिट के अकॉर्डिंग है, तो ये चीज आप क्लियर कर लेना कि आपका नाम जो है वो उस लिस्ट में इतने कैंडिडेट्स के अंदर आ रहा है, जितनी पोस्ट है उसके अकॉर्डिंग आ रहा है, तो आपकी वर्दी पक्की है। ये ध्यान रखने वाली बात है यहाँ पे। दूसरी बात, मेडिकल में कोताही नहीं करना है। मेडिकल के लिए आप ये कहा गया है कि 2 दिसंबर, ये तो 2 दिसंबर डेट तो नहीं दिया उसमें, लेकिन उसमें ये कहा है कि फर्स्ट वीक ऑफ दिसंबर आप लोगों को तैयार रहना है। अब फर्स्ट वीक ऑफ दिसंबर 2 दिसंबर को मंडे है, 2 से स्टार्ट हो जाएगा, 2 से नहीं होगा तो निश्चित रूप से 9 से स्टार्ट हो जाएगा। तो तब तक आप अपनी तैयारी पूरी कर लीजिए। आज जैसा कि कैंडिडेट हमें मैसेज कर रहे थे, उनके डेंटल पॉइंट पूरे नहीं हो रहे हैं। डेंटल पॉइंट पूरे नहीं हो रहे हैं तो अभी ऐसी भी टेक्नोलॉजी है कि आपके डेंटल पॉइंट 48 घंटे का भी समय मिल जाता है आपको, तो इस तरीके से मैच कर दिया जाता है कि आपके डेंटल पॉइंट पूरे हो जाते हैं। एक फीमेल कैंडिडेट इस तरीके से मैसेज कर रही थी कि उन्होंने कहीं चेकअप करवाया या अभी SSC GD के मेडिकल हुए हैं, उनको हीमोग्लोबिन में बाहर कर दिया। आप में से काफी लोग ऐसे हैं कि जिनका अभी हाल ही में SSC GD का मेडिकल हुआ है। आप फिट हो गए हैं SSC GD में और वहां पर आपका स्कोर बहुत अच्छा है, तो उस स्थिति में एक चीज आपको और कहना चाहेंगे कि आप यहां पर एब्सेंट हो जाना। एब्सेंट हो जाना, क्यों एब्सेंट हो जाना? कि आप वहां फिट हो गए हैं, वहां स्कोर बहुत अच्छा है, यहां पर भी आप फिट हो जाएंगे, यहां आप वैकेंसी खा जाएंगे। ज्वाइन तो आप या तो कांस्टेबल जीडी करेंगे या ट्रेड्समैन करेंगे, दोनों नहीं कर सकते। तो वो कैंडिडेट्स जो बहुत अच्छा स्कोर SSC GD में ले रहे हैं, यहां पर भी वो अब ऊपर है। आप देखिए सीताराम स्वामी जो है वो ओबीसी में एक नंबर है, मतलब ओवरऑल एक नंबर है। तो यदि वो रिजर्वेशन का बेनिफिट नहीं ले रहे हैं तो वो यूआर में पहली सीट उनकी है पक्की। इसी तरीके से हम आपको दूसरे बताते हैं।
कि ड्राइवर में बात करें हम, अब देखिए कारपेंटर की यदि हम बात करते हैं तो कारपेंटर में घनश्याम धीमान जो हैं वो ओबीसी हैं। तेरह सात उन्नीस सौ अट्ठानवे इनका डेट ऑफ बर्थ है, उसके अकॉर्डिंग ये ओबीसी में ही काउंट हो रहे हैं कि तेईस से ये ऊपर हो गए थे, तो इनकी सीट ओबीसी के, ये सारे कैंडिडेट्स ओबीसी के ही हैं, ओबीसी के ही हैं। एक वैकेंसी है, पांच कैंडिडेट्स को बुलाया गया है, वन इज टू फाइव है, एक वैकेंसी के लिए पांच को बुलाया गया है या कट ऑफ निर्धारित किया है, लेकिन कट ऑफ नहीं हो रहा। यहां पर जो है एक वैकेंसी के लिए पांच कैंडिडेट्स हो रहे हैं। अब घनश्याम धीमान यदि फिट हो जाते हैं, उसके बाद अनुज सिंह भी फिट हो जाते हैं, तो घनश्याम की वर्दी यहां पक्की होगी। लेकिन घनश्याम ऑलरेडी दूसरी जगह सेलेक्ट हो रहे हैं। देखिए एक चीज गौर करने वाली है यहाँ पे कि घनश्याम यदि SSC GD में बहुत अच्छा स्कोर ले रहे हैं, उनको ये लगता है कि वहां फाइनल हो जाएगा, तो उस समय घनश्याम का ये ड्यूटी बनता है कि घनश्याम यदि एब्सेंट रह जाते हैं तो अनुज सिंह का नंबर आ जाएगा यहाँ पे, अन्यथा अनुज और उसके बाद वाले जो हैं उनका नंबर नहीं आएगा। तो ये आपने देखा, अब एक है तो पांच कैंडिडेट को बुलाया है, दो है दस को बुलाया है। इसी तरीके से देखिए आपको और दिखाते हैं, ड्राइवर में आशीष कुलहरी जो कि ओबीसी कैंडिडेट हैं, तो जाहिर सी बात है कि आशीष जो है वो ऊपर क्यों है, तो ऊपर तो ओबीसी वाले भी हो सकते हैं, यूआर भी हो सकता है, एससी भी हो सकता है, एसटी भी हो सकता है, लेकिन फर्स्ट पे आशीष हैं तो आशीष की वर्दी पक्की है। मेरिट ऑलरेडी बना हुआ है, एसएसबी ने इतना काम आपके लिए कर दिया एसएससी की तरह। स्कोर आपके मार्क्स तो नहीं शो किए, लेकिन लिस्ट ऐसी बनाई है कि उसके अकॉर्डिंग आपको पता चल जाता है कि आप कहां स्टैंड कर रहे हैं। अब इस इसको देखकर उनको डिप्रेशन में नहीं आ जाना है जिनका नंबर नीचे आ रहा है कि वो तो मैं तो पांच गुना में आ रहा हूं। जो पांच गुना में आ रहे हैं उनका पूरा पूरा चांस है यहाँ पर। अपने मेडिकल की तैयारी कीजिए। और आप में से वो लोग जो ऑलरेडी कहीं दूसरी जगह सेट हो रहे हैं कि अभी सीआरपीएफ में अभी फाइनल रिजल्ट नहीं आया, और ये बहुत बड़ी कमी है हमारे रिक्रूटमेंट प्रोसेस की कि ये अलग-अलग सेपरेट रिक्रूटमेंट्स जो होते हैं इसमें सेम कैंडिडेट हैं, और अब एक कैंडिडेट SSC GD में भी भर्ती होगा, एक कैंडिडेट यूपी पुलिस में भी होगा, एक कैंडिडेट एसएसबी में भी होगा, हालांकि बाद में वो ज्वाइन करेगा यूपी पुलिस, यूपी पुलिस से पहले दूसरा ज्वाइनिंग आ जाता है, वो ज्वाइन करके फिर दो महीना तीन महीने बाद रिजाइन करके जाएगा, ट्रेनिंग कोर्स देना पड़ेगा। तो आप आश्वस्त हैं कि दूसरी जगह आप हो रहे हैं, या हेड कांस्टेबल में जैसे हमारे कैंडिडेट हैं जगदीश, अब जगदीश देखिए हेड कांस्टेबल में सेलेक्ट हो गए हैं। जगदीश ने तो उसी दिन ये डिसाइड कर लिया था कि मैं हेड कांस्टेबल में हो गया हूं तो मैं ट्रेड्समैन छोड़ दूंगा। तो जगदीश की तरह और भी हैं कैंडिडेट्स जो ऑलरेडी सेलेक्ट हो गए हैं। जो सेलेक्ट हो गए हैं वो देखिए यहाँ पर एब्सेंट रह जाएंगे तो दूसरे को मौका मिल जाएगा। तो बने रहिए हमारे साथ और अपने मेडिकल की तैयारी कीजिए। डॉक्यूमेंट से रिलेटेड कोई इशू है उसकी तैयारी कीजिए। टैटू है आपकी बॉडी पे उसको रिमूव करवा लीजिए। आपका हीमोग्लोबिन कम है उसको पूर्ति कर लीजिए। और भी कोई आपका बॉडी में कोई इशू है तो उसका ट्रीटमेंट लें। जय हिंद।